शी जिनपिंग बीते अक्टूबर में ही तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बने।
और तभी से चीन की रणनीति और ज्यादा आक्रामक हो गई है।
शी जिनपिंग के दिमाग में क्या चल रहा है, इसे लेकर पांच देशों में शी जिनपिंग के दिमाग को पढ़ने की कोशिश हो रही है।
कि आखिर अगले पांच साल के लिए शी ने क्या क्या बारूदी टारगेट सेट किए।
तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बनने के बाद शी जिनपिंग के दिमाग में क्या चल रहा है? क्या शी जिनपिंग के दिमाग में बहुत बड़े युद्ध का मास्टर प्लान पक रहा है? क्या शी के दिमाग में भारत के साथ दूसरे चीन युद्ध की हिमाकत हिलोरे मार रही है? क्या शी के दिमाग में ताइवान को चीन के नक्शे में मिलाने वाली जंग की योजना पक रही है? क्या शी जिनपिंग के ब्रेन में वर्ल्ड ऑर्डर को बदल देने वाले वार का सपना आकार ले रहा है? क्या शी जिनपिंग के दिमाग में अमेरिका को युद्ध में हराने का ख्याल पक रहा है? या फिर शी के दिमाग में परमाणु युद्ध का फितूर समाया है? जब से शी जिनपिंग को तीसरी बार अगले पांच साल के लिए चीन की सत्ता की बागडोर मिली है, तब से चीन की रणनीति और आक्रामक हो गई है। शी जिनपिंग के दिमाग में क्या चल रहा है, इसे लेकर अलग अलग दावे किए जा रहे हैं। शी के दिमाग में भारत के साथ युद्ध है, शी के दिमाग में ताइवान पर कब्जे का प्लान है, शी के दिमाग में अमेरिका के साथ वर्चस्व की जंग या कैसे सुपर पावर बनना है इसका ब्लूप्रिंट है, या फिर जापान और ऑस्ट्रेलिया चल रहा है। शी जिनपिंग के राष्ट्रपति बनने के बाद से चीन की विस्तारवादी नीति में अचानक तेजी आई है। जिनपिंग जानते हैं कि जब तक उनकी सेना वर्ल्ड क्लास नहीं होगी, कम से कम एक युद्ध को जीतकर दुनिया पर अपनी धाक नहीं जमा लेगी, तब तक वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाएंगे। यही वजह है कि अब दुनिया के तमाम देशों के खुफिया टीम शी जिनपिंग के दिमाग को पढ़ने में लगी है। शी जिनपिंग के दिमाग को दुनिया के पांच देशों में पढ़ने की कोशिश हो रही है। ये पांच देश हैं ताइवान, अमेरिका, ब्रिटेन, जापान और ऑस्ट्रेलिया।
लेकिन सेना के सहारे शी जिनपिंग के वर्ल्ड ऑर्डर को बदलने वाले प्लान को तवांग में तगड़ा झटका लगा है। शी जिनपिंग का मानना था कि भारत चीन की सेना के लिए आसान टारगेट है, क्योंकि चीन का मानना है कि भारत पर हमले के हालात में भारत को अमेरिका समेत पश्चिमी देशों का साथ जुटाने में वक्त लगेगा। ऐसे में अगर चीन को अपनी सेना की ताकत दिखाकर दुनिया को धमकाना पड़े तो भारत ही उसके लिए सबसे आसान मोर्चा है। लेकिन इन तस्वीरों को देखकर शी को चार सौ चालीस वोल्ट का करंट लगा है। भारत के रणबांकुरों ने चीन की सेना को जिस बहादुरी से खदेड़ा, उसे देखकर शी को तगड़ा वाला शौक लगा है। शी जिनपिंग चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के सर्वोच्च नेता यानी महासचिव हैं। चीन में इस पद पर चुने जाने वाला नेता ही देश का राष्ट्रपति और पीपल्स लिबरेशन आर्मी का कमांडर भी रहता है। यानी शी जिनपिंग महासचिव के साथ साथ चीन के राष्ट्रपति भी हैं और चीन की सेना के प्रमुख भी। शी जिनपिंग के तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बनने के साथ ही चीन की कम्युनिस्ट पार्टी का चार दशक पुराना नियम भी टूट गया। दरअसल चीन में उन्नीस सौ बयासी में सर्वोच्च पद पर दस साल के कार्यकाल का नियम बनाया गया था, लेकिन शी जिनपिंग को पांच और बरस तक सत्ता में रखने के लिए इस नियम को किनारे कर दिया गया।
और देखिए, ड्रैगन की इस टेढ़ी चाल पर हर किसी की नजर है। ये इसलिए भी जरूरी हो जाता है क्योंकि दो हज़ार सत्ताईस में चीन की सेना अपनी स्थापना का सौवां साल मनाने वाली है।
और तभी शी जिनपिंग का बतौर राष्ट्रपति तीसरा कार्यकाल भी खत्म होगा।
यानी सेना अपने शताब्दी समारोह को बेमिसाल बनाने और शी के तीसरे कार्यकाल के खत्म होने पर कुछ बड़ा कर सकती है।
शी दो हज़ार सत्ताईस तक चीन के राष्ट्रपति भी रहने वाले हैं और चीन के सेना के प्रमुख भी। ऐसे में दो हज़ार सत्ताईस चीन के साथ साथ दुनिया के लिए भी बहुत ही बारूदी बरस रहने वाला है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के दिमाग में दो हज़ार सत्ताईस को लेकर क्या मास्टर प्लान पक रहा है? अमेरिका के प्रेसिडेंट के दिमाग में दो हज़ार सत्ताईस क्यों कौंध रहा है? दो हज़ार सत्ताईस को लेकर अमेरिका कितना बड़ा प्रोटेक्शन प्लान तैयार कर रहा है? चीन ने आखिर किसी तीसरे देश को लेकर चीन और अमेरिका के टॉप लीडर के दिमाग में अभी से क्या गेम प्लान चल रहा है? दो हज़ार सत्ताईस में चीन की सेना अपनी स्थापना का सौवां साल मनाने वाली है और शी के बतौर राष्ट्रपति तीसरा कार्यकाल भी खत्म होने वाला है। ऐसे में सौवें साल को बेमिसाल बनाने के लिए चीन की सेना उससे पहले कुछ बहुत बड़ा करना चाहती है।
कुछ ऐसा जिससे चीन की धाक दुनिया में कायम हो जाए। अमेरिका से सुपर पावर वाली जंग में चीन विजेता बनकर उभरे। शी का सरकारी भोपू ग्लोबल टाइम्स ताइवान को लेकर अमेरिका को मानसिक बीमार बता चुका है। चीन का दावा है कि ताइवान को लेकर अमेरिका भ्रम की स्थिति में है। ताइवान को लेकर अमेरिका सीजोफ्रेनिया नाम की मानसिक बीमारी का शिकार हो गया है, जिससे अमेरिका को निजात तभी मिलेगी जब ताइवान पर चीन का कब्जा हो जाएगा। दावा तो यहां तक है कि इसके लिए चीन के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने भी हरी झंडी दिखा दी है। अमेरिका की खुफिया एजेंसी सी आई ए के निदेशक डेविड कोहन का दावा है कि शी जिनपिंग चाहते हैं कि उनकी सेना दो हज़ार सत्ताईस तक ताइवान पर कब्जा करने में सक्षम बन जाए। दावा है कि शी जिनपिंग चाहते हैं कि पी एल ए दो हज़ार सत्ताईस में ताइवान पर आक्रमण करने के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाए। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि चीन ताइवान को हर हाल में अपने नक्शे में मिलाना चाहता है और इसके लिए शी जिनपिंग ताइवान पर दो हज़ार सत्ताईस से पहले भी हमला करने से नहीं हिचकेंगे। दरअसल शी की मंशा यह है कि दो हज़ार सत्ताईस तक चीन अमेरिका तक को रणभूमि में पटखनी देने की ताकत हासिल कर ले।
और इस वक्त एक बड़ी खबर मिल रही है, एल ए सी पर चीन से भारी तनाव के बीच भारत और नेपाल आज से सैन्य युद्ध अभ्यास करने जा रहे हैं।
संयुक्त परीक्षण अभ्यास सूर्य किरण उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक चलने वाला है।
भारत और नेपाल के बीच ये सोलहवां सैन्य अभ्यास है। हालांकि इस अभ्यास से भी चीन को बेचैनी हो सकती है।
भारत और नेपाल के बीच सामरिक रिश्तों में मजबूती लाने के लिए चीन के मंसूबों पर पानी फेर सकता है ये युद्ध अभ्यास, जिसकी शुरुआत हो चुकी है।